चानक के I.S. Academy के Current Affair में आपका स्वागत है नारी शक्ति वंदन विधेयक नए संसक्भोवन की पहली कारेवाही में नारी शक्ति वंदन विधेयक पेश किया गया महिला रक्षन पारित कराने के लिए पिछले 27 साल में मौझूदा सरकार समे चार सरकारों की ये ग्यार्मी कोशिश है महिला रक्षन के लिए पेश विधेयक का नाम 128. समिदान संशोधन विधेयक 2023 है जिससे केंदर सरकार ने नारी शक्ति वंदन विधेयक नाम दिया है में यथा संभव एक तिहाई सीटे महिलाओं के लिए आरक्षित होंगी, यानि अगर लोग सवा में 5 क्या संसद में बिल पारित होने से सबी राज्यों की विधान सभाओं में भी यह लागू हो जाएगा? हाँ होगा लेकिन इसके लिए एक और प्रक्रिया से गुजरना होगा क्योंकि ये संविधान संशोदत भी देख है इसलिए इसे पारित करने के लिए लोग सभा और राज्य सभा में दो तिहाई बहुमत की जरूरत होगी विधान सभा सीटों में भी बतला होगा ऐसे में आदे से जादा राज्यों की सहमती भी जरूरी होगी अगर सभी राज्यों की विधान सभा प्रदभावित हो रही है तो उस राज्य की विधान सभा भी सरकार से मांग कर सकती है कि हमारी सहमती भी लीजे क्या ये अरक्षन राज्यसभा और विधान परिशदों में भी लागू होगा? नहीं, विधियक में कहा गया है कि ये सीधे जनता द्वारा चुने जाने वाले प्रतिनिधियों पर ही लागू होगा इसका मतलब है कि ये आरक्षन राज्य सभा या सभी छे विधान परिशदों पर लागू नहीं होगा इस विधेख में लोगसभा, राज्यों की विधान सभा और NCT दिल्ली की विधान सभा शामिल है ये है अरक्षन क्या आगामी पांच राज्यों के विधान सभा चुनाव और 2024 के लोगसभा चुनाव में लागू हो पाएगा विधेख में साफ तोर पर लिखा है कि महिलाओं के लिए एक तिहाई रिजर्वेशन, डिलिमिटेशन यानि परिसीमन के बाद ही लागू होगा विधेख के कानून बनने के बाद जो पहली जनगर्ना होगी उसके अधार पर परिसीमन होगा 2026 से पहले परिसीमन लगभक असंबव है क्योंकि 2021 में होने वाली जनगर्ना COVID-19 की वज़ा से अभी तक नहीं हो सकी है अगर आगामी 5 राज्यों के विधान सभा चुनाव और 2024 के लोक सभा चुनाव समय पर हुए तो इसमें महिला आरक्षन पारित होने के बावजूत लागू नहीं हो सकेगा क्या यह है आरक्षन हमेशा के लिए है लोक सभा और विधान सभाओं में यह है कानून जब लागू हो जाएगा उसके बाद 15 साल तक अमल में रहेगा उससे आगे रिजर्वेशन जारी रखने के लिए फिर से बिल लाना होगा और मौझूदा परक्रियाओं के तहत उसे पास कराना होगा अगर 15 साल के बाद उस समय की सरकार नया बिल नहीं लाती है तो यह कानून अपने आप खत्म हो जाएगा क्या S.E.S.T. महिलाओं को अलग से आरक्षन होगा नहीं S.E.S.T. महिलाओं के लिए आरक्षन S.E.S.T. कोटे से ही मिलेगा इसे एक उधारन से समझे इसवक्त लोकसवा में S.E.S.T. के लिए आरक्षित सीटों की संख्या 131 है महिला अरक्षन लागू होने के बाद इसमें से एक तिहाई यानि 44 सीटे NCST महिलाओं के लिए अरक्षित हो जाएंगी बाकी 87 सीटों पर महिला पूरुष कोई भी लड़ सकता है क्या OBC महिलाओं को अलग से अरक्षन मिलेगा? नहीं इस विद्धियप में OBC महिलाओं के लिए अलग से अरक्षन का कोई प्रावधान नहीं किया गया है कौन सी सीटों को महिलाओं के लिए रिजर्व किया जाई ये कैसे तेह होगा? इसके तीन स्टेप्स होगे पहले ये बिलपारित होगा उसके बाद जनगरना और फिर परी सीमन होगा परी सीमन के बाद तेह होगा कि कौन सी सीट महिलाओं के लिए अरक्षित होगी सीटों का चुनाम रेंडम हो सकता है या महिलाओं की जनसंख्या के आधार पर भी हो सकता है चुकि जादातर सीटों पर महिलाएं पूरुषों का रेशो लगबख बराबर होता है इसलिए अरक्षित सीटें रेंडम चुनने की संभावना जादा है अगली बार के सीटों पर अरक्षित रोटेशन के अधार पर होगा और हर परी सीमन के बार सीटें बदली जा सकेंगी इसे एक उधारन से समझे, अभी लोक सबह में 543 सीटे हैं, महिला अरक्षन बिल लागू होने के बाद इन में से एक तिहाई, यानी 181 सीटे महिलाओं के लिए रिजर्व हो जाएंगी रोटेशन सिस्टम के बाद हर अगले चुनाव में 181 सीटे बदल जाएंगी यानी 181 महिला सांसदों का टिकेट कर जाएगा, या वे अपनी मौझूदा सीट से चुनाव नहीं लड़ पाएंगी इसी तरह पिछले चुनाव की अन्रिजर्व्ड 362 सीटों में से 181 सांसद चुनाव नहीं लड़ पाएंगे या उनकी सीट बदल जाएगी इसका मतलब है हर चुनाव में 362 सांसदों का या तो टिकेट कर जाएगा या उनकी सीटे बदल जाएगी क्या एक महिला अरक्षित एक से अधिक सीटों पर चुनाव लड़ सकती है नहीं अगर कोई महिला महिला अरक्षित सीट से चुनाव लड़ रही है तो वो दूसरी महिला अरक्षित सीट से चुनाव नहीं लड़ सकती वो एक आरक्षित और एक अनारक्षित सीट पर चुनाव लड़ पाएगी या नहीं इसका जिक्र विदेयक में नहीं है क्या मौजूदा लोकसबा और विधान सभाओं पर इस विदेयक का कोई असर नहीं पड़ेगा यानि अभी जितने सांसर या विधायक हैं उनकी संख्या में बदलाव नहीं होगा क्या रिजर्वेशन बिलागू होने के बाद महिलाई केवल आरक्षित सीटों से ही चुनाव लड़ पाएगी नहीं लोगसबा की 543 सीटों में से 181 पर तो महिला ही चुनाव लड़ेंगी बाकी बज़ेव सीटों पर हर वर्ग की महिलाई चुनाव लड़ सकेंगी वैसे ही जैसे अभी लड़ती है आज का टॉपिक यहीं समाप्त होता है कल हम एक नई टॉपिक के साथ एक बार फिर से मिलेंगे हमारे वीडियो और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेर करें धन्यवाद